हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। गाइस, कई बार क्या होता है कि हम अपने मोबाइल फ़ोन को चार्ज में लगा के छोड़ देते हैं और हमें उस वक्त एक बात का डर रहता है, वो ये कि कोई हमारा Whatsapp से छेड़छाड़ ना करे, कोई हमारा Whatsapp को खोल के नहीं देखे। कई बार दोस्तों क्या होता है कि हमारे Whatsapp पे कुछ प्राइवेट मैसेज होते हैं जो हम चाहते हैं कि कोई भी हमारा मैसेज को रीड नहीं कर पाए, कोई भी हमारा Whatsapp को खोल नहीं पाए। तो गाइस, वीडियो में बने रहिए एंड तक। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप Whatsapp पर लॉक किस तरह से लगा सकते हैं, वो भी बिना किसी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन के। तो गाइस, आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कीजिएगा ताकि इसी तरह के वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो गाइस, चलिए सबसे पहले आपको जो है अपना Whatsapp को ओपन कर लेना है। जैसे ही मैंने Whatsapp को ओपन किया, उसके बाद गाइस आपको यहाँ थ्री डॉट का ऑप्शन सॉरी आइकॉन देखने को मिल जाएगा। आपको जो है इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने जो है कुछ यहाँ ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे और आपको जो है सबसे लास्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद गाइस आपको जो है यहाँ काफ़ी सारे और ऑप्शन आ जाएंगे। फिर आपको जो है अकाउंट पर क्लिक करना है। अकाउंट पर क्लिक करने के बाद गाइज गाइज इसके बाद जो है यहाँ आपको और भी ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। तो आपको जो है यहाँ प्राइवेसी का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो आपको जो है प्राइवेसी पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप प्राइवेसी पर क्लिक कर देते हो गाइज, आपको जो है यहाँ थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। जैसे ही आप नीचे स्क्रॉल डाउन कीजिएगा, आपको नीचे में एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा फिंगरप्रिंट लॉक का। तो आप जो है देख सकते हो यहाँ फिंगरप्रिंट लॉक जो है मेरा डिसेबल्ड है। तो आपको जो है क्या करना है, सिंपली आपको इसे इनेबल कर देना है। तो चलिए इस पर क्लिक कर लेते हैं। जैसे ही आप इस पर क्लिक कीजिएगा गाइस, आपको जो है यहाँ देखने को मिल जाएगा अनलॉक विथ फिंगरप्रिंट। यहाँ मेरा डिसेबल है, तो आपको जो है इसे इनेबल करना है। इनेबल पर क्लिक किए, उसके बाद जो है आपको अपने मोबाइल पर फिंगरप्रिंट को जो है यहाँ लगा देना है। जैसे मैंने मोबाइल पर फिंगरप्रिंट को लगा दिया है, हमारा लॉक जो है इनेबल हो चुका है। गाइज आपको जो है यहाँ तीन ऑप्शन मिलेंगे। सबसे पहला ऑप्शन जो होता है इमीडिएटली का होता है, इसके बाद आफ्टर वन मिनट का, उसके बाद आपको मिलता है आफ्टर थ्री मिनट। अगर आप चाहते हैं कि आप Whatsapp को क्लोज़ करके आपके Whatsapp पर जो एक मिनट बाद लॉक लगे तो आपको इस पर क्लिक करना है। और अगर आप चाहते हैं कि आपके Whatsapp पर तीस मिनट बाद लॉक लगे तो आपको जो है थर्ड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। और दोस्तों अगर आप चाहते हो कि आपके Whatsapp पर तुरंत लॉक लगे, जैसे ही आप Whatsapp से बाहर जाते हो आपके Whatsapp पर लॉक लग जाए, तो आपको जो है इमीडिएटली पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इमीडिएटली पर क्लिक कर देते हो गाइस, आपका जो है ये फिंगरप्रिंट लॉक सक्सेसफुली जो है इसमें लग जाता है। तो चलिए हम Whatsapp से बाहर चल के देखते हैं हमारा लॉक सही से वर्क कर रहा है या नहीं।
तो चलिए हम होम पर आ गए। तो गाइज़ उसके बाद हम अपने Whatsapp को फिर से ओपन, सॉरी हम इसे पहले यहाँ से डिलीट कर देते हैं। गाइज़ रिसेंट बटन से हम इसे हटा देते हैं। तो चलिए हम फिर से Whatsapp को ओपन करके देखते हैं कि हमारा लॉक जो है सही से वर्क कर रहा है या नहीं। तो आपको जो है Whatsapp पर क्लिक करना है। तो गाइज़ आप लोग देख सकते हो हमारा Whatsapp जो है लॉक हो चुका है और जैसे ही हम इसमें अपना फिंगरप्रिंट डालेंगे उसके बाद ही हमारा Whatsapp जो है ओपन होगा। तो गाइज़ चलिए हम एक बार फिर से और ट्राई करते हैं कि हमारा लॉक सही से वर्क करता है या नहीं। तो चलिए हम फिर से एक बार बैक चल जाते हैं। मैंने Whatsapp को कट कर, कट कर दिया है। उसके बाद आपको जो है फिर से Whatsapp पर क्लिक करना है। तो गाइज़ आप लोग देख सकते हो हमारा लॉक जो है बिल्कुल सही तरीके से वर्क कर रहा है और ऐसे में जो है आपको किसी भी तरह का डर नहीं रहेगा कि आपके Whatsapp से कोई छेड़छाड़ कर सके। तो गाइज़ वीडियो कैसा लगा आप कमेंट में ज़रूर बताइए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you.